Hello student, welcome to vpeducation। मैं विकास पांडे आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं vpeducation पर। आज की इस वीडियो में हम सब कवर करने वाले हैं class 5 math से चैप्टर नंबर 12 का एक्सरसाइज नंबर 12.3 जो कि आप सब देख सकते हैं। और इस वीडियो में हम सब एक्सरसाइज नंबर 12.3 एंड आगे का भी एक्सरसाइज हम देखेंगे और उसका सोल्यूशन हमने आप के लिए करके रखा हुआ है, यानी, यानी जितने भी इसमें क्वेश्चन 12.3 में दिए गए हैं उनका सोल्यूशन यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो आपको क्या करना है, क्वेश्चन को रीड करना है एंड उसके बाद अपने आंसर को फिलअप कर लेना है और अच्छे से करना है एंड मैचअप भी करना। ओके, समझ में आ गया। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं फर्स्ट नंबर क्वेश्चन दिया गया है क्या, observe the following figure and answer the question. यानी बोला गया है कि ये जो आपको फिगर दिखाई दे रहा है इसको ऑब्जर्व करिए, देखिए, समझिए। और यहाँ पे जो 1 2 3 4 आपको क्वेश्चंस दिखाई दे रहे हैं, आ, इनका आंसर करिए। ओके, जैसे कि हम पहला क्वेश्चन आपको समझा दें, दिया गया है क्या कि name the centre of the circle, यानी इस circle का सेंटर पॉइंट आपको बताना है। तो सेंटर मीन्स क्या होता है, बीच में। तो यानी इस circle का बीचों बीच का पॉइंट क्या है बेटा, ओ है, तो ओ ही इसका क्या हो जाएगा, सेंटर पॉइंट हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आपको क्वेश्चन को समझना है एंड then answer आपके सामने है, तो आप इसको फिलअप कर लीजिए। ओके, तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर 2, आप देख सकते हैं। इसमें आपका क्वेश्चन जो है, अ, दिया गया है बी राइट ट्रू और फॉल्स। ट्रू फॉल्स आपसे पूछा गया है, बोला गया है कि diameter equal half of the radii, diameter equal, इसमें बोला गया diameter बराबर होता है किसका, redius के हाफ के बराबर होता है। तो diameter उसे कहते हैं जो कि circle का आप जानते हैं लॉन्गेस्ट कॉर्ड होता है, जो एक सिरे से दूसरे सिरे तक जाता है उसे diameter कहा जाता है। redius जो होता है वो आपका सेंटर पॉइंट से और आपके circle के, अ, किसी भी किनारे पर जो पॉइंट होता है वहां तक की दूरी हमारी redius होती है। तो diameter और redius में तो बहुत अंतर होता है, तो इसलिए ये क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। ठीक है, तो आप देख सकते हैं इसमें जो भी क्वेश्चन है आपको वन बाई वन ऐसे विथ आंसर दिया गया है, आपको कवर कर लेना। ओके, तो आप देख सकते हैं यहाँ और डाउन के इसमें ये देख सकते हैं आप इतना। ठीक है, तो यहाँ तक आप लोग अच्छे से राइट कर लीजिए और, अ, मैचअप कर लीजिए अच्छे से। ठीक है, तो चलिए और है डाउन के इसमें इसका और भी आंसर है, आप देख सकते हैं यहाँ तक। ठीक है, यहाँ तक। ओके, सारा आंसर आपके सामने है, तो वन बाई वन आपको ऐसे कवर कर लेना है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पर। सो स्टूडेंट, यहां से आपका जो है एक्सरसाइज नंबर 12.4 स्टार्ट हो रहा है। 12.4 जिसका सोल्यूशन आपके सामने है। डिफाइन द फॉलोइंग टर्म्स, आपका redius का टर्म्स बताना है, diameter का बताना है। तो इस तरीके से आपका यहाँ डिफिनेशन राइट करी गई है, आपको ऐसे ही आ, समझना है और राइट करना है। और सभी लोग डिफिनेशन को याद कर लीजिए क्योंकि डिफिनेशन जो होती है मोस्ट इंपॉर्टेंट होती है। ठीक है, किसी ने पूछ लिया बताइए redius क्या होता है, तो आपको उसको इंग्लिश में बताना है, तो कैसे आप बताएंगे, कहेंगे a line segment drawn from the Centre to any point on the circle बोला गया। अ लाइन सेगमेंट, एक लाइन सेगमेंट जो कि खींची गई हो, बनाई गई हो फ्रॉम द सेंटर, circle के सेंटर से to any point on the circle, circle के किसी भी पॉइंट पर, जो circle ऐसे गोल होता है, जैसे यहाँ एक पॉइंट है तो सेंटर पॉइंट से यहाँ तक की दूरी क्या हो जाएगी, redius हो जाएगी। आपको समझ में आ गया। तो इस तरीके से आपको जो भी यहाँ पे डिफिनेशन दी गई है इसको अच्छे से लर्न करिए और जब कोई आपसे पूछे तो इस तरीके से इसका आंसर करना है। ओके, तो चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पर। यह है आपका क्वेश्चन नंबर बी जो कि दिया गया find the radii of the circle whose diameter R. यहाँ पे आपको diameter दिया गया है और आपको क्या निकालना है बेटा, यहाँ पे आपको redius निकालना है। ठीक है, तो redius निकालने का formula आपका होता है radius R equal radius equal diameter upon two. क्या होता है, diameter अपान टू होता है। ठीक है, तो इस फार्मूले पे आपको redius निकालना है तो आपको क्या कर देना है, सारे नंबर्स को जो भी यहाँ पे दिया गया है उसको भर के और आप टू से डिवाइड कर दीजिए, आपका redius निकल आएगा। ओके, समझ में आ गया आपको। तो यहाँ पे देख सकते हैं diameter आपका एट सेंटीमीटर दिया गया था, formula हमको पता है, तो redius इक्वल diameter आपका एट सेंटीमीटर था, आपको टू से डिवाइड कर देना है। तो जब टू से डिवाइड करेंगे एट को तो टू फोर जा क्या होता है, two one is two, one time में टू कटा और ऊपर एट है तो टू फोर जार एट हो गया, तो ये हो गया फोर अपान वन और आंसर आएगा कितना आपका फोर, तो redius इक्वल क्या हो गया फोर। समझ में आ गया। आप क्वेश्चन नंबर टू देख सकते हैं और डाउन केस में यहाँ आपका क्वेश्चन नंबर थ्री भी है, यहाँ देखिए। ठीक है, तो चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर फोर, ये आपका है क्वेश्चन नंबर फोर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर आप लोग कर लीजिए। एंड क्वेश्चन नंबर सी से आप देख सकते हैं ट्रू फॉल्स का फिर से आपका क्वेश्चन दिया गया है, तो आपका आंसर सामने है, आप इसको अच्छे से कवर कर लीजिए। फाइव तक आप लोग अच्छे से कवर कर लीजिए और उसके बाद हम चलेंगे क्वेश्चन नंबर डी पर। ओके बेटा, क्वेश्चन नंबर डी पर। सो स्टूडेंट आप देख सकते हैं यहाँ क्वेश्चन नंबर डी में दिया गया how many radii in a circle. एक circle में बताइए कि कितने redius होते हैं। तो एक circle में आप जानते हैं ना, एक circle जो होता है उसमें इन्फिनिट redius होते हैं, यानी अनंत, अनगिनत, चाहे जितने आप बना सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आप देखिए जैसे एक circle है, इसका सेंटर पॉइंट से ही redius स्टार्ट होता है, सेंटर पॉइंट से लेकर के circle पर किसी भी पॉइंट पर आप ले जाएंगे तो वह redius होगा। ठीक है, तो यहाँ सेंटर पॉइंट, यहाँ से यहाँ तक गए, एक redius हो गया। फिर यहाँ से आप यहाँ भी जा सकते हैं, यहाँ से यहाँ जा सकते हैं, यहाँ से यहाँ जा सकते हैं, ऐसे ऐसे आप अनंत है, यानी इसकी कोई गिनती नहीं, बनाते रहो बनाते रहो बनाते रहो। ठीक है, तो इसलिए क्या हो गया, इन्फिनिट हो गया। बात समझ में आ गई। तो चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पर।
सो स्टूडेंट ये रहा क्वेश्चन नंबर ई, आप देख सकते हैं find the diameter of the circle whose radius R, जो कि इसमें redius आपका दिया गया है और आपको फाइंड करना है क्या बेटा, इसमें आपको diameter फाइंड करना है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे दिया गया 2.5 सेंटीमीटर आपका क्या है, ये है आपका redius, और diameter फाइंड करने के लिए इसका formula है diameter equal radius into two, ठीक है। redius में अगर हम दो से गुणा कर देंगे तो वो diameter के बराबर हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि जो आपका redius होता है वह दो गुना होता है Diameter के, ठीक है, वह क्या होता है, दो गुना होता है। अगर हम redius का दो गुना करें तो एक diameter आपका बन जाएगा। बात समझ में आ गई। तो यहाँ पे आपके क्वेश्चन नंबर ई में देख सकते हैं जो भी प्रश्न है, आप देखिए इसको हमने सोल्यूशन हमने इसका सोल्यूशन कर दिया है और आपको इसको अच्छे से कवर कर लेना। ओके, तो चलिए क्वेश्चन नंबर आप देख सकते हैं यहाँ पे दिया गया three and four. Okay student, तो चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर एफ, देख सकते हैं, ठीक है। Draw a circle of the following radius, जो कि ये सेम redius के साथ आपको circle ड्रॉ करना है, तो आप देख सकते हैं, ठीक है। और इसको ड्रॉ करने के लिए आपको यहाँ पे जितने भी आपको आगे फिगर सर बताने वाले हैं, यहाँ पे जो आपको circle ड्रॉ करने वाली बात करी गई है कि इसका redius इतना है और आपको circle ड्रॉ करना है, तो आप गोला प्रकार ले लीजिएगा सबसे पहले, और आपके पास स्केल यानी फिट होनी चाहिए, और 2.6 सेंटीमीटर को आपको गोला प्रकार के दोनों तरफ से क्या कर लेना है बेटा, पहले गोला प्रकार ऐसे खोलना है आपको, और जब गोला प्रकार को खोल के और स्केल के ऊपर सेट करना है, जीरो से लेकर के आप 2.6 सेंटीमीटर तक अपने गोला प्रकार को सेट कर लीजिएगा अच्छे से, वहां से यानी मेजर ले लीजिएगा, एक तरफ पेंसिल होना चाहिए, एक तरफ उसका जो फिक्स्ड पॉइंट होता है, और उसके बाद मेजर करने के बाद यहाँ पे आपको फिक्स्ड पॉइंट करना है, जहाँ से गोला प्रकार का नुकीला होता है वहां पे फिक्स्ड करके उसके बाद चारों तरफ से क्या कर लेना, circle बना देना। ओके, बात समझ में आ गई। तो ये आपका 2.6 सेंटीमीटर का एक क्या बन जाएगा, redius वाला circle तैयार हो जाएगा। बात समझ में आ गई। यहाँ पे आगे देखिए 3 सेंटीमीटर का करना है, सेम उसी का यूज करके करना है आपको। यहाँ क्वेश्चन नंबर 3 में 4.2 सेंटीमीटर का है, तो ऐसे ही करना। ओके, चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर 4, आप देख सकते हैं 4.5 सेंटीमीटर इस तरीके से। अगला है प्रश्न आपका, प्रश्न को रीड करिए और उसके बाद यहाँ पे सोल्यूशन आपके सामने दिया गया है, आप इसको इस तरीके से करेंगे, ठीक है। बात समझ में आ गई। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर, आप देख सकते हैं एच है, है ना। यहाँ पे क्या है, क्वेश्चन नंबर एच, इसका सोल्यूशन आपके सामने है, आप इसको वन बाय वन कवर कर लीजिए। ओके, तो चलिए आगे चलते हैं। ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर 2 एंड ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर 3। ओके स्टूडेंट, चलिए नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं।
अगला प्रश्न आपका दिया गया कंप्लीट द टेबल, आप देख सकते हैं क्या दिया गया, कंप्लीट द टेबल है, तो टेबल को आपको इस तरीके से कंप्लीट करना है, ठीक है, इस तरीके से आप देख सकते हैं। और उसके बाद आगे का प्रश्न देखिए जे दिया गया है, इसका आंसर आप देख सकते हैं डाउन केस में। ओके, तो चलिए आगे चलते हैं के पर। ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर के, ठीक है, ऐसे सॉल्व करना है एंड देन उसके बाद ये आपको एक तैयार कर देना है क्या, circle 7.2 सेंटीमीटर redius वाला। ओके, बात समझ में आ गई। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर एल, आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर एल और इसका ये है आंसर। ओके, चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। तो ये बेटा अगला प्रश्न नहीं, यहाँ से आपका एक्सरसाइज 12.5 स्टार्ट होता है और जो कि दिया गया है आप देख सकते हैं say whether the shape has been rotate और रिफ्लेक्टेड। ठीक है, तो यहाँ पे आपका देख सकते हैं आंसर आपके सामने है, तो आपको इस तरीके से इसका आंसर फिलअप करना है। ओके, तो वन बाय वन आप कवर कर लीजिए अपनी कॉपी पर और चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते। ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर बी, आप देख सकते हैं इस तरीके से आपको इसको कवर कर लेना है। क्वेश्चन नंबर वन है, क्वेश्चन नंबर टू है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सी आप देख सकते हैं, ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर सी, कुछ इस तरीके से इसका आंसर लिखना है। सिमेट्रिकल लाइन आपको ड्रॉ करके पूछा गया क्या कि which of the following shapes show reflection symmetry. ठीक है, तो आप देख सकते हैं अगर हम यहाँ से एक सिमेट्री लाइन बनाएं तो इसका रिफ्लेक्शन यहाँ पे आएगा कि नहीं, दिया गया है it is reflection figure symmetry. ठीक है, ये रिफ्लेक्शन फिगर आएगा। यहाँ से अगर आप इसको रिफ्लेक्ट यानी किसी मिरर के सामने रखेंगे तो उसका इस तरीके का फिगर बन जाएगा। बात समझ में आ गई। तो इस तरीके से आपसे इसमें आंसर पूछा गया था। तो यहाँ पे आप क्वेश्चन नंबर देख सकते हैं टू, क्वेश्चन नंबर यहाँ देख सकते हैं थ्री, और क्वेश्चन नंबर थ्री में दिया गया है it is reflection figure symmetry. Okay, question number four आप देख सकते हैं जो कि रिफ्लेक्शन फिगर नहीं है। और चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे आपका फाइव है, देख सकते हैं, एंड सिक्स है। और उसके बाद यहाँ पे आंसर केवल आपका क्या था, टू एंड फोर था। ठीक है, टू एंड फोर था। तो चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर डी आप देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर डी यहाँ पे पूछा गया था आपसे कि write down letters of the English alphabet which has, which has, which has क्या प्रश्न यहाँ पे दिया गया आपका हॉरिजेंटल लाइन सिमेट्री। इसमें जितने भी लेटर्स दिए गए हैं बताइए इसमें से हॉरिजेंटल लाइन वाले सिमेट्रिकल लेटर कौन से हैं। ठीक है, ये हॉरिजेंटल यानी जो बेड़े बेड़े होता है, तो आप जानते हैं कि सिमेट्रिकल फिगर उसे कहा जाता है या सिमेट्री उसे कहा जाता है जो हूबहू उसी का आकृति का ऊपर या नीचे, जैसे सपोज डेट अगर हम ए में एक बेड़ी वाली लाइन बनाते हैं तो उसी के अनुरूप ऊपर भी सेम फिगर बनना चाहिए और उसके नीचे भी सेम फिगर बनना चाहिए। ठीक है, तो अगर यहाँ से आप बेड़ी लाइन इसमें बनाएं तो आप देखेंगे कि इसका अपर केस का जो फिगर है कुछ दूसरी तरह का बनेगा, मतलब यहाँ से ऐसे ये घूम जाएगा और नीचे कुछ दूसरी तरह बनेगा। तो ये इसका क्या है, हॉरिजॉन्टल सिमेट्रिकल लाइन में नहीं आएगा, ठीक है, बात समझ में आ गई। तो इस तरीके से आपको देखना है। यहाँ पे आप बी को देखिए, अगर यहाँ पे हम एक बेड़ी लाइन बनाएं यहाँ से यहाँ तक, तो आप देख रहे हैं जिस तरीके का फिगर ऊपर अपर केस में बन रहा है वैसे ही सेम टू सेम नीचे भी बन रहा है। तो ये जो बी है इसमें आपका जो है हॉरिजॉन्टल लाइन सिमेट्री का आएगा। बात समझ में आ गई। तो ऐसे आपका बी सी डी जो है इसमें सेम टू सेम ऐसे ही फिगर बनेंगे। चलिए आगे इसमें पूछा गया था, उसी लेटर में आपसे पूछा गया था, बताइए कि वर्टिकल लाइन सिमेट्री इसमें कौन कौन सा है। तो आप इसमें से ऐसे आप देख सकते हैं A I T U V W है। बात समझ में आ गई। आगे देखिए कि अगला क्वेश्चन थ्री दिया गया है, जो कि आंसर आप देख सकते हैं सामने कि एच ओ एक्स इसका आएगा। क्लियर हो गया आपको। तो चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पर। क्वेश्चन नंबर बी आप देख सकते हैं, ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर बी। इस तरीके से इसका आंसर करना है आपको, ठीक है। और जितने भी फिगर आपको ड्रॉ करने हैं बेटा सब स्केल का ही यूज करके करिएगा। सिमेट्री लाइन को डॉट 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 इस तरीके से बनाना है, ओके। चलिए यहाँ पे ये क्वेश्चन नंबर थ्री एंड फोर देख सकते हैं। और आगे चलिए तो ये क्वेश्चन नंबर आपका है फाइव और ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स। क्लियर हुआ। तो आगे चलते हैं, आप देख सकते हैं कि और सारा क्वेश्चन हमने वन बाय वन कवर कर लिया। आई होप आपको सारे क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे। जिस भी क्वेश्चन को आपको नोट डाउन करना है यानी लिखना है, आप उस जगह पर, उस प्लेस पर वीडियो को पॉज कर दीजिए और पॉज करने के बाद आप अपना आंसर कंप्लीट करने के बाद जो है वीडियो को फिर से चालू करके आप जो है आगे के क्वेश्चन को कवर करेंगे, ओके। तो आई होप आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ गई होंगी। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।